Next type is interferons. Interferons वो केमिकल्स होते हैं जिनको वो सेल्स प्रोड्यूस करते हैं जो कि वायरल इन्फेक्शन से इन्फेक्टेड होते हैं, यानी कि वायरल इन्फेक्शन की वजह से सेल्स मर रहे होते हैं और तब ये केमिकल को प्रोड्यूस करते हैं और ये केमिकल्स या कंपाउंड्स जो हैं वो दूसरे सेल्स को इस वायरल इन्फेक्शन से बचाने का काम करते हैं, तो इनको बोला जाता है interferons. Now here we will see the mechanism of phagocytosis, किस तरह से फैगोसाइटोसिस डब्ल्यूबीसीज करते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ देखेंगे ये डायपेडेसिस का आपको प्रोसेस दिखाया हुआ है। दिस इज अ कैपिलरी, ठीक है, और कैपिलरी से आप देखेंगे कि ये जो व्हाइट ब्लड सेल्स हैं ये बाहर की तरफ निकल रहे हैं, ठीक है, ये स्क्वीजिंग का प्रोसेस यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है कि स्क्वीज आउट हो रहे हैं, बाहर निकल रहे हैं। तो इस प्रोसेस को बोलते हैं डायपेडेसिस। आप देख सकते हैं WBC forcing its way across capillary wall. Then यहाँ पे देखेंगे कि डब्ल्यूबीसी क्या कर रहे हैं कि ये जो बैक्टीरिया है इसके चारों तरफ ये इसको क्या कर रहे हैं, घेर रहे हैं, ठीक है, कवर कर रहे हैं, इसको इनगल्फ करने की कोशिश कर रहे हैं। और यहाँ पे हम लास्ट वाले फिगर में देखेंगे कि कंप्लीटली इनगल्फ हो गए हैं, इसको पूरी तरह से डब्ल्यूबीसी ने बैक्टीरिया को सॉलो कर लिया है। और इस प्रोसेस को यहाँ से यहाँ तक ये जो प्रोसेस आपको दिख रहा है इस प्रोसेस को ही हम बोलते हैं फैगोसाइटोसिस। ऊपर वाला जो आपको दिखाया हुआ this is a diapedesis and this two exam diagrams are the examples of phagocytosis. Next type is interferons. Interferons वो केमिकल्स होते हैं जिनको वो सेल्स प्रोड्यूस करते हैं जो कि वायरल इन्फेक्शन से इन्फेक्टेड होते हैं, यानी कि वायरल इन्फेक्शन की वजह से सेल्स मर रहे होते हैं और तब ये केमिकल को प्रोड्यूस करते हैं और ये केमिकल्स या कंपाउंड्स जो हैं वो दूसरे सेल्स को इस वायरल इन्फेक्शन से बचाने का काम करते हैं, तो इनको बोला जाता है interferons. Now here we will see the mechanism of phagocytosis, किस तरह से फैगोसाइटोसिस डब्ल्यूबीसीज करते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ देखेंगे ये डायपेडेसिस का आपको प्रोसेस दिखाया हुआ है। दिस इज अ कैपिलरी, ठीक है, और कैपिलरी से आप देखेंगे कि ये जो व्हाइट ब्लड सेल्स हैं ये बाहर की तरफ निकल रहे हैं, ठीक है, ये स्क्वीजिंग का प्रोसेस यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है कि स्क्वीज आउट हो रहे हैं, बाहर निकल रहे हैं। तो इस प्रोसेस को बोलते हैं डायपेडेसिस। आप देख सकते हैं WBC forcing its way across capillary wall. Then यहाँ पे देखेंगे कि डब्ल्यूबीसी क्या कर रहे हैं कि ये जो बैक्टीरिया है इसके चारों तरफ ये इसको क्या कर रहे हैं, घेर रहे हैं, ठीक है, कवर कर रहे हैं, इसको इनगल्फ करने की कोशिश कर रहे हैं। और यहाँ पे हम लास्ट वाले फिगर में देखेंगे कि कंप्लीटली इनगल्फ हो गए हैं, इसको पूरी तरह से डब्ल्यूबीसी ने बैक्टीरिया को सॉलो कर लिया है। और इस प्रोसेस को यहाँ से यहाँ तक ये जो प्रोसेस आपको दिख रहा है इस प्रोसेस को ही हम बोलते हैं फैगोसाइटोसिस। ऊपर वाला जो आपको दिखाया हुआ this is a diapedesis and this two exam diagrams are the examples of phagocytosis. Then comes what are the local defense system.
नेक्स्ट is immune system, जिसको स्पेसिफिक डिफेंस मैकेनिज्म भी बोलते हैं। तो इम्यून सिस्टम क्या होता है? इम्यून सिस्टम के अंदर ग्रुप ऑफ प्रोटीन्स प्रेजेंट होते हैं जिनको एंटीबॉडीज बोलते हैं, जो कि हमारे ब्लड प्लाज्मा और लिम्फ में सर्कुलेट करते हैं, राइट। सो ये फॉर्म करते हैं थर्ड लाइन ऑफ डिफेंस उन पैथोजेंस और हार्मफुल मॉलिक्यूल्स के अगेंस्ट में, जो कि फर्स्ट और सेकेंड लाइन ऑफ डिफेंस को भी पार करके हमारी बॉडी में अंदर आ जाते हैं। तो इनका सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स इस सिस्टम का ये होता है कि ये सिस्टम अपने सेल्स यानी कि सेल्फ, जिसमें से इनके अपने सेल्स आ गए और मैक्रोमोलिक्यूल्स आ गए, उनसे और जो फॉरेन सब्सटेंसेस होते हैं जिनको नॉन सेल्फ कह सकते हैं या इन्वेडर्स बोल सकते हैं, उनसे ये डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, ठीक है। और उस तरह से डिफ्रेंशिएट करके आइडेंटिफाई करके ही ये वर्क करते हैं। तो जितने भी फॉरेन मॉलिक्यूल्स होते हैं वो हमारी बॉडी के अंदर जो एंटर करते हैं वो फॉरेन मॉलिक्यूल्स को एंटीजेंस बोला जाता है। और एंटीजेंस जो हैं वो बड़े-बड़े मॉलिक्यूल्स होते हैं जो कि बैक्टीरिया के सेल वॉल के बाहर अटैच रहते हैं, या फिर वायरसेस के ऊपर जो कोट होता है, प्रोटीन कोट प्रेजेंट होता है, उसके बाहर में ये प्रेजेंट रहते हैं ये मॉलिक्यूल्स, और these are known as the antigens because types of immunity, दो तरह की इम्यूनिटी होती है, एक होती है नेचुरल जिसको इनेट भी बोला जाता है, और दूसरी होती है आर्टिफिशियल जिसको एक्वायर्ड भी बोला जाता है, एक्वायर्ड इम्यूनिटी। तो सबसे पहले हम देखेंगे नेचुरल को हम इनेट इम्यूनिटी भी बोलते हैं और इनबॉर्न इम्यूनिटी भी बोलते हैं, क्योंकि हमें ये सिंस बर्थ मिली हुई होती है, ठीक है, और इसको नेटिव इम्यूनिटी भी बोला जाता है। सो ये एक तरह की जेनेटिक प्रोटेक्शन होती है अगेंस्ट द पैथोजेंस, राइट। तो जो हमको इनबॉर्न ही मिली हुई रहती है। So this is known as inborn immunity और नेटिव इम्यूनिटी और नेचुरल और इनेट इम्यूनिटी, राइट। सो ये डिपेंड करती है कि बॉडी का जेनेटिक मटेरियल कैसा है, उसके ऊपर ये डिपेंड करती है, राइट। तो यहाँ पे हम देखेंगे इसके टाइप्स कैसे होते हैं। So here will see innate immunities of two types, non specific immunity और स्पेसिफिक इम्यूनिटी। नॉन स्पेसिफिक से समझ में आ रहा है कि इसमें वाइड रेंज ऑफ पैथोजेंस को ये क्या करता है, डिफेंड करता है। तो it is a natural defence to all pathogens, ठीक है। And defence is not specific to a particular pathogen और डिजीज। किसी पर्टिकुलर पैथोजन या डिजीज के लिए ये स्पेसिफिक नहीं होती है, ये सभी पैथोजेंस के अगेंस्ट में वर्क करती है। Example is immunity in our body against diseases that are caused in plants and other animals. तो प्लांट्स और अदर एनिमल्स में जो डिजीज होती हैं उसके अगेंस्ट हमारी बॉडी के अंदर इम्यूनिटी होती है, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल हो गया नॉन स्पेसिफिक इम्यूनिटी का। देन स्पेसिफिक इम्यूनिटी, ये वो नेचुरल रिस्पॉन्स है जो कि कुछ स्पेसिफिक पैथोजेंस या फॉरेन सब्सटेंसेस के अगेंस्ट ही होता है, और ये it is not effective against other pathogens, ये दूसरे पैथोजेंस के लिए इफेक्टिव नहीं होगी, ये पर्टिकुलरली किसी एक स्पेसिफिक पैथोजन या स्पेसिफिक फॉरेन सब्सटेंस के अगेंस्ट ही काम करती है। तो यहाँ पे एग्जांपल हम देख सकते हैं on getting vaccinated for a particular disease. अगर आप किसी पर्टिकुलर डिजीज के अगेंस्ट में वैक्सीनेशन आपका होता है, यानी कि अगर चिकन पॉक्स के अगेंस्ट में हुआ तो ऐसा नहीं है कि वो अदर पैथोजेंस पे भी के लिए भी वो आ, मतलब वैक्सीनेटेड हो गया है, वो सिर्फ चिकन पॉक्स के लिए हुआ है, बाकी के डिजीजेस के लिए आपको अलग से वैक्सीनेशन लेना पड़ेगा। इसके लिए ये वाला जो वैक्सीन है वो काम नहीं करेगा, इसे पर्टिकुलरली उसी चिकन पॉक्स के लिए ही काम करेगा। सो, हमें जो इम्यूनिटी मिलेगी वो स्मॉल पॉक्स के लिए, चिकन पॉक्स के लिए मिलेगी, जिसका हमने वैक्सीनेशन लिया उसी के अगेंस्ट में हमारी बॉडी में इम्यूनिटी डेवलप होगी, दूसरे के लिए नहीं होगी। तो ये एग्जाम्पल हो गया स्पेसिफिक इम्यूनिटी का, right. Second type is artificial और also known as acquired immunity, right. तो एक्वायर्ड इम्यूनिटी वो रेजिस्टेंस है या वो इम्यूनिटी है डिजीज के अगेंस्ट जिसको एक इंडिविजुअल अपने लाइफ टाइम में एक्वायर्ड करता है, यानी कि गेन करता है। एक बार अगर किसी पर्टिकुलर डिजीज के लिए हमारी बॉडी के अंदर इम्यूनिटी डेवलप हो जाती है तो नॉर्मली वो दोबारा से डिजीज हमें नहीं होता है। तो एग्जाम्पल में देखेंगे पोलियो और मीजल्स का एग्जाम्पल दिया हुआ है, तो इसको समझेंगे कि कैसे होता है। तो एक्वायर्ड इम्यूनिटी दो तरह की होती है, एक्टिवली एक्वायर्ड इम्यूनिटी जिसको एक्टिव इम्यूनिटी बोलते हैं, और दूसरी है पैसिवली एक्वायर्ड इम्यूनिटी जिसको पैसिव इम्यूनिटी बोलते हैं। तो पहले हम देखेंगे एक्टिवली एक्वायर्ड इम्यूनिटी का क्या मतलब।